इबुजेसिक प्लस सस्पेंशन जो है, जो एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है और जिसके बीच में Ibuprofen और पैरासीटामोल एक्टिव इंग्रेडिएंट के तौर पे प्रेजेंट होते हैं। तो ये दोनों मेडिसिन जो हैं इनके बीच में एनाल्जेसिक प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि पेन को रिलीव करने में मदद करते हैं और साथ में ही ये जो है non steroidal anti inflammatory medicine हैं। तो ये मेडिसिन जो है सिंपली ब्लॉक कर देती हैं उन केमिकल मैसेंजर की प्रोडक्शन को जो कि फीवर, पेन या फिर इन्फ्लेमेशन जिसके बीच में रेडनेस होना, स्वेलिंग होना, तो उन सबको जो है क्रिएट करते हैं। तो उन केमिकल मैसेंजर को जो सिंपली जो है ब्लॉक कर देते हैं। Ibuprofen और पैरासीटामोल दोनों जो है ये पेन किलर के तौर पे जो है यूज किए जाते हैं। Ibuprofen जो है इसके बीच में एनाल्जेसिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट होता है जो कि माइल्ड से लेके मॉडरेट लेवल का अगर कहीं भी पेन है तो उसको रिड्यूस करने में हेल्प करता है। तो जो सिंपली जो है ब्लॉक कर देता है केमिकल मैसेंजर जिसके बीच में प्रोस्टाग्लैंडिन आ जाएंगे जो कि पेन को जो है कॉज करते हैं और साथ में ही इन्फ्लेमेशन को कॉज करते हैं हमारी बॉडी के बीच में। पैरासीटामोल जो है ये माइल्ड एनाल्जेसिक मेडिसिन है और जिसके बीच में पेन को कंट्रोल करने की भी प्रॉपर्टीज होती हैं और साथ में ही इसके बीच में एंटीपायरेटिक प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि फीवर को भी रिड्यूस करने में मदद करता है। तो ये सिंपली जो बॉडी का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो चुका होता है तो उसको जो है जो लोअर कर देते हैं और साथ में ही जो माइल्ड पेन है तो उसको भी जो है जो सही कर देता है। क्योंकि ये जो पेन जो है या फिर जो फीवर होता है तो ये केमिकल मैसेंजर्स की वजह से जो है हमारी बॉडी के बीच में जो है क्रिएट होता है तो उन केमिकल मैसेंजर को जो सिंपली स्टॉप कर देता है। तो ये दोनों मेडिसिन जो हैं तो ये माइल्ड से लेके मॉडरेट लेवल की अगर किसी को पेन है तो वो कम समय में जो है उसको सही कर देता है। Ibugesic plus suspension जो है जो एक प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन होती है और जिसको कि जनरली पेन को ट्रीट करने के लिए यूज में लाया जाता है और साथ में ही अगर किसी को पेन की वजह से जो है बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्टनेस जैसे हो रही है तो उसको भी जो है ट्रीट करने के लिए यूज़ में लाया जाता है। तो किसी भी पर्सन के बीच में अगर पेन या फिर जो डिस्कम्फर्टनेस जो है किसी भी पर्टिकुलर कंडीशन की वजह से जो है हो सकता है, जैसे कि उसके दांतों के बीच में दर्द होना उस वजह से हो सकता है, या फिर रूमेटॉइड आर्थराइटिस की वजह से जो है हो सकता है जिसके बीच में स्वेलिंग, पेन और स्टिफनेस जो है हो जाती है जॉइंट्स के बीच में, या फिर ऑस्टियोआर्थराइटिस की वजह से जो है होता है जिसके बीच में जॉइंट्स के बीच में पेन होती है, या फिर पीरियड्स के दौरान जो है जो पेन होती है उस वजह से जो है डिस्कम्फर्टनेस जैसे फील होता है, या फिर कोई और जो है वजह हो सकती है पेन की, जैसे कि मसल्स के बीच में पेन होना, बोन्स के बीच में पेन होना, या फिर किसी ऑर्गन के बीच में पेन होना, या फिर किसी पर्टिकुलर पर्सन की नर्व डैमेज हो चुकी है उस वजह से पेन होना, या फिर इन्फेक्शन की वजह से जो है पेन होना, इंजरी की वजह से जो है पेन होना, या फिर डिसमेनोरिया का केस होना जिसके बीच में मेंस्ट्रुअल क्रैम्प्स जो आ जाते हैं, तो जो मेंस्ट्रुअल पीरियड्स वगैरह चलते हैं तो उस दौरान जो है पेन और क्रैम्प्स जो है आ जाते हैं, उस वजह से जो है पेन हो सकती है तो उसको भी कंट्रोल करने के लिए जो है इसको यूज़ किया जा सकता है। हेडेक होना या फिर माइग्रेन होना, ये भी जो है एक हेडेक ही होता है। या फिर ऑपरेशन के बाद जो है किसी को जो है पेन होना, या फिर स्प्रेन की वजह से जो है दर्द होना, जैसे कि मोच वगैरह किसी को आ जाती है, या फिर स्ट्रेन मीन बहुत ज़्यादा तनाव में कोई पर्सन रहता है, बॉडी के बीच में पेन होती है किसी को, या फिर दांत के बीच में दर्द है, या फिर एंकीलूजिंग स्पॉन्डिलिटी का केस में भी जो है इसको यूज़ किया जा सकता है, जिसके बीच में जो जॉइंट्स की मूवमेंट होती है तो वो कम हो जाती है, तो जिस वजह से जो है पेन जैसे होती है। या फिर गाउट के केस में भी इसको यूज़ कर सकते हैं, लोअर बैक पेन है तो वहाँ पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं, या फिर सोर थोरैट है, मीन गला खराब है किसी का, तो उन कंडीशंस के बीच में भी इसको जो है यूज़ किया जा सकता है। तो जी मेडिसिन जो है सिंपली कंट्रोल कर देती है जो भी किसी भी पर्सन को अगर फीवर है, बुखार है, और साथ में ही जो कार्टिलेज मैट्रिक्स सिंथेसिस को भी प्रमोट करता है और बहुत ही ज़्यादा जी यूज़फुल होता है मस्कुलोस्केलेटल पेन के लिए, या फिर स्पोर्ट्स के दौरान किसी को अगर इंजरी हो जाती है तो उस दौरान। अगर हम लोग जो है कॉम्पोजिशन की बात करें तो ईच 5 ml के बीच में ibuprofen 100 mg जो है प्रेजेंट होता है और पैरासीटामोल जो है 162.5 मिलीग्राम प्रेजेंट होता है। तो जी आप लोगों को जो है ऑरेंज फ्लेवर के बीच में मिलेगा या फिर किसी और भी फ्लेवर के बीच में मिल सकता है। ब्रोंकोस्पेस्म जो है जो एक ऐसी कंडीशन होती है जिसके बीच में जो ब्रोंकाई होते हैं उनके मसल्स की लाइनिंग बहुत ज़्यादा टाइट हो जाती हैं, जिससे कि विजिंग, कफिंग होती है या फिर कोई और सिम्टम्स जो है हो सकता है, खांसी जैसे हो सकती है। ये जो है किसी भी वजह से जो है हो सकता है, जिसके बीच में एक वजह तो अस्थमा है जिस वजह से जो है ब्रोंकोस्पैस्म जो है होता है। तो इसलिए ऐसे पर्सन जो कि पहले से ही किसी ऐसी मेडिसिन को यूज़ करते हैं जिसके बीच में एस्पिरिन है या फिर कोई और non steroidal anti inflammatory medicine को यूज़ करते हैं अस्थमा को ट्रीट करने के लिए या फिर रेनेटिस को ट्रीट करने के लिए, तो इसके बीच में रेनेटिस के बीच में क्या होता है कि इन्फ्लेमेशन हो जाती है जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है नोज की, या फिर अर्टिकेरिया के केस में यूज़ किया जाता है, जैसे कि किसी को स्किन रैशेस जो है आ जाते हैं तो उन पर्सन्स को इबुप्रोफेन्स को जो है यूज़ नहीं करना है। तो आप लोगों को जो है डेली रिकमेंडेड डोसेस से जो है ज़्यादा डोसेस में जो है पैरासीटामोल को कभी भी यूज़ नहीं करना है, उसे जो है सीरियस लीवर डैमेज जो है हो सकता है, एलर्जिक रिएक्शंस हो सकते हैं। एलर्जिक रिएक्शंस के बीच में आप लोगों के फेस के ऊपर जो है सूजन जैसे हो सकती है, माउथ के ऊपर, थोरैट के ऊपर सूजन हो सकती है, डिफिकल्टी हो सकती है ब्रीथिंग में, खुजली हो सकती है, स्किन के ऊपर रैशेस आ सकते हैं। तो आप लोगों को जो है रिकमेंडेड डोसेस के अकॉर्डिंग ही जो है इसको यूज़ करना है। इबुजेसिक प्लस सस्पेंशन जो है इसको जो है चिल्ड्रंस के बीच में जिनकी की एज 12 साल के नीचे के हैं तो उनको जो है यूज़ नहीं करवाना है। और साथ में ही ऐसे पर्सन जिनका की वेट जो है 40 केजी से कम है तो उनको भी जो है इसको यूज़ नहीं करवाना है।
तो इस मेडिसिन को आप लोगों को जो है डॉक्टर की इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग ही जो है यूज़ करना है और यूज़ करने से पहले जो है एक बार जो है इसकी बॉटल को शेक भी कर लेना है। और इस सस्पेंशन की डोज को आप लोगों को जो है मेजरिंग कप की मदद से जो है मेजर करना है और खाना खाने के बाद जो है आप लोगों को जो है इसको यूज़ करना है ताकि स्टोमक अपसेट्स जो है ना हो। और एक पर्टिकुलर टाइम के ऊपर हर दिन जो है आप लोगों को इसको जो है यूज़ करना है ताकि आप लोगों को जो है इसके बेटर रिजल्ट जो है देखने को मिले। और बच्चों से जो है आप लोगों को जो है इस मेडिसिन को दूर रखना है। अगर हम लोग जो है प्राइस की बात करें तो 100 ml की बॉटल आप लोगों को 45 रुपए की जो है मिल जाएगी। जब कभी भी आप लोग जो है इस मेडिसिन को कहीं से भी खरीदें तो इसकी एक्सपायरी डेट को एक बार चेक कर लें और उसके बाद ही जो है खरीदें। इबुजेसिक प्लस सस्पेंशन जो है इसको जो है लंबे समय तक के लिए आप लोगों को कभी भी यूज़ नहीं करना है क्योंकि उससे जो है stomach ulcer, bleeding, kidney problem जो है हो सकती है। तो इस मेडिसिन को जो है साथ में ही उन पर्सन्स के बीच में भी यूज़ नहीं करना चाहिए जिनको कि पहले से ही जो है कोई लीवर प्रॉब्लम है, हार्ट प्रॉब्लम है, किडनी प्रॉब्लम है, लंग डिजीज़ है या फिर गैस्ट्रिक अल्सर होता है, ब्लीडिंग प्रॉब्लम है। तो इन सब कंडीशंस के बीच में भी जो है इस सस्पेंशन को आप लोगों को यूज़ नहीं करना है। तो कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स भी जो है इस सस्पेंशन के देखे जाते हैं, जिसके बीच में नौसिया होना, vomiting, abdominal pain, heart burn होना, डायरिया, कॉन्स्टिपेशन, गैस बनना, इनडाइजेशन होना या फिर डिस्पेप्सिया होना, जिसके बीच में एबनॉर्मल सेल्स जो है हमारे टिश्यू के बीच में जो है आ जाते हैं। तो ये कुछ साइड इफेक्ट्स हैं जो कि कुछ समय के बाद खुद ब खुद जो है डिसअपियर हो जाते हैं। तो अगर किसी भी पर्सन को लंबे समय तक के लिए जो साइड इफेक्ट्स रहते हैं तो आप लोगों को डॉक्टर को कंसल्ट करना है।